नमस्कार दोस्तों MyStocks dot in channel में मैं आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम IRCTC कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ही यहाँ पे कंपनी में तेज़ी नज़र आ रही है, इसमें बहुत सारे गुड न्यूज़ अभी भी चल रही है और बहुत सारा ट्रेडिंग यहाँ पे हो रहा है। सो क्या हम इसका बेनिफिट ले, क्योंकि आज के दिन में इसमें थोड़ा सा ड्रॉप आउट ज़रूर नज़र आ रहा है, बट क्या लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर में प्रॉफिट हो सकता है? इस कंपनी के थोड़े फंडामेंटल्स और बाकी टेक्निकल्स देखने के बाद हम यहाँ पे डिस्क्लोज करेंगे या फिर उसके बाद हम जान पाएंगे क्या इसमें सच में हम अपना इन्वेस्टमेंट वर्ती है या फिर नहीं है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel और Instagram का भी लिंक है, एक बार ज्वाइन जरूर हो लेना। मैं नया नया अकाउंट खोला हूँ Instagram पे, बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट कर रहा हूँ और कंटिन्यूसली आगे भी करता रहूँगा दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पे चार्ट देख सकते हो, अपसाइड ट्रेंड चार्ट है, बहुत ही अच्छा खासा अपसाइड गया और बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न्स भी दिए हैं। हमने शेयर लगभग 2200 रुपीज़ पे रिकमेंडेड किया था, वहाँ से लगभग 1100 पॉइंट से जंप कर चुका और बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न यहाँ पे जनरेट होता हुआ नजर आ रहा है। मिनिमम इसमें अगर आप हमारे रिकमेंडेशन भी बाय करते तो लगभग 50% का रिटर्न आपको जनरेट होते हुए मिलता लगभग एक से दो महीने में। अभी दोस्तों ऐसा हमने क्यों इसमें रिकमेंडेड किया और क्या देखा इसमें, इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों जब भी मैं टेक्निकल्स के बारे में बहुत कुछ एक्सप्लेन करते रहता हूँ, सो जब भी मैं कहता हूँ कि आपको कहाँ कहाँ पे बाय करना है तो लगभग यहाँ पे देख सकते हैं जब भी ट्वेंटी वन ई एम ए है, मतलब एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, जब भी अपने कैंडल को टच करता है और उसमें वॉल्यूम बढ़ता नजर आता है तब हमें बाय कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए कितना अच्छा खासा वॉल्यूम हुआ और यहाँ से देखिए कितना अच्छा खासा अपसाइड ट्रेंड चला। लगभग कह सकते हैं कि अगर सेकंड कैंडल पे बाय करते हैं तो थोड़ा सा डाउन मूवमेंट आके वापस इसको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को टच करके वापस से अच्छा खासा अपसाइड ट्रेंड चला। वापस एक बार यहाँ पे भी हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हैं नियर छब्बीस सौ छब्बीस सौ बीस के नियर आपका एंट्री बनता है और आपका लगभग हाई रहता है। वो देख सकते हैं कितना अभी तक अब भी शेयर प्राइस चल रहा है लगभग बत्तीस सौ बयानवे रुपीज़ के आसपास। सो बहुत अच्छे खासे इसमें रिटर्न मिलते हैं। तो चलिए अभी इस कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल्स भी जान लेते हैं। अभी तो इसके टेक्निकल समझ ही गए, अच्छा खासा अपसाइड ट्रेंड चार्ट है। अभी एक बात ज़रूर हो सकती है इसमें, अगर फ्यूचर में आपको इन्वेस्टमेंट्स करना है तो यहाँ पे थोड़ा सा स्टॉक करेक्शन लेगा। जैसे कि आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा यहाँ से वो डायरेक्ट जा नहीं सकता, यहाँ से थोड़ा सा ऐसा डाउन मोमेंटम आएगा, उसके बाद ही वो ऊपर जाएगा, ठीक है। डायरेक्ट कभी नहीं जा सकता, ऐसा ऊपर ऊपर ऊपर। अभी इसमें जो कहते हैं ना कि वॉल्यूम होता है ना, वो थोड़ा सा उसे कंज्यूम भी करना पड़ता है। इतना फटाफट एक साथ वॉल्यूम जाएगा तो इसमें एस एम के लिस्ट में आ जाएगा और सेकंड फिर ऐसा यहाँ से यहाँ से ऊपर ऊपर चले जाएगा। सो लगभग हमारे टारगेट में आपको बताता हूँ, उससे पहले कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल जान लेना बहुत अहम है दोस्तों। अभी दोस्तों इनके अगर न्यूज़ के बारे में बात करते हैं, क्योंकि न्यूज़ बहुत इमोशनली होते हैं और उस पर बहुत सारे लोग बाय भी करते हैं। एक्चुअली ये सही नहीं है, बट स्टिल क्या कर सकते हैं, लोग बाय करते हैं, वॉल्यूम जनरेट करते हैं, उसकी वजह से शेयर प्राइस बढ़ती भी है। पर अगर बात करेंगे अच्छे शेयर में अच्छी न्यूज़ आए तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर बात करेंगे कंपनी में कंस्टेंटली देख सकते हैं गुड न्यूज़ इन IRCTC, इसकी लाइन लगी हुई है, ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट दे रहा है और कंस्टेंटली यहाँ पे अपसाइड मोमेंटम दे रहा है। अभी लोग बहुत डर गए, क्यों? क्योंकि कंपनी ऑल टाइम हाई पे है, कभी भी मार्केट क्रैश होने को लगभग कल के दिन में अगर बात करते हैं तो लगभग 22% लोग जो थे अमेरिका में वो 50% अपनी वेल्थ गंवा चुके हैं और लगभग 80% लोग बैंकरप्ट हो चुके हैं because of Dow and Jones was down too much in yesterday. So अभी क्या करें इसके बारे में बात करते हैं। तो चलिए अभी इसके फंडामेंटल जान लेते हैं। जितने स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स होते हैं उतना भी आप अगर बेयर मार्केट आता तो उसे नीचे के लेवल्स पे या फिर एवरेज कर सकते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो, आप मार्केट से भी एग्जिट ना हो और मार्केट में ही अच्छा खासा प्रॉफिट कमा पाए दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं 52,590 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि बहुत ही ग्रेट है और बहुत ही अच्छा है। अगर करंट प्राइस देखा जाए तो तीन हज़ार दो सौ सतासी रुपये, जो कि अभी तक अपडेट नहीं हुआ, अपडेट होने के बाद थोड़े से चेंजेस नजर आएंगे। स्टॉक पी देखा जाए तो वो लगभग 195 है। अभी इतना हाई पी होने के बावजूद भी कितनी ज़्यादा बाइंग है आप देख सकते हैं। इसका रीज़न है कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रही है, लगभग डेप्ट फ्री कंपनी है। एक पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो पीएसयू कंपनी है और उसके नंबर्स ऑफ शेयर सिर्फ और सिर्फ 16 करोड़ है, जो कि बहुत अमेजिंग बात है। क्यों? क्योंकि जो बाकी जो F M C company, F M C G जो कि गवर्नमेंट्स की है, जैसे कि IRctc हो गई और बाकी बहुत सारी कंपनीज जो कि पी एस यू कंपनीज है, जो कि इंडियन गवर्नमेंट उसे ओन करती है, उनका नंबर्स ऑफ शेयर्स लगभग 100 करोड़ के आगे होता है। सो इसका होता क्या है, बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं, शेयर प्राइस रैग नहीं कर पाती जल्दी या फिर अपसाइड नहीं पा-, हो पाती, क्योंकि उसमें सेलर्स और बायर्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सिटी से हो गए लगभग 2007 से 2000 लगभग आज के डेट में भी 2021 में वो शेयर प्राइस सेम है। उसका रीज़न है कि उनके पास 1200 करोड़ शेयर्स है अवेलेबल है, जिसके लिए बायर और सेलर डेली हज़ारों होते हैं, इसलिए उस शेयर्स में कभी अपर ट्रेंड या फिर अपर सर्किट देखा नहीं जाता है। अगर बात करेंगे कंपनी के रिटर्न ऑन एसेट्स की तो यहाँ पे देख सकते हैं 5.06 है, जो कि अच्छा खासा है। रिलायंस का जो कि अभी का 3.98 है, जब इस कंपनी का इस कंपनी का जैसे कि IRCTC का रिटर्न ऑन एसेट्स 5.06 है। ईपीएस कंपनी का बहुत लो है। अभी इसका रीज़न यही है कि इसका पी हाई है। जब भी आप कंपनी को अंडर वैल्यूड या फिर ओवर वैल्यूड देखना है तो ईपीएस को अपने पी जो स्टॉक प्राइस टू अर्निंग होती है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए। अगर शेयर उसका जो प्राइस होता है वो अगर शेयर प्राइस से ज़्यादा निकल जाए तो मतलब यहाँ पे समझ जाइए कंपनी बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड है और हम उसमें ट्रेड कर सकते हैं। बट यहाँ पे अगर ईपीएस ऑटोमेटिकली हाई होता है तो इसका मतलब होता है कि कंपनी अभी तक बहुत ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है या फिर कह सकते हैं कि हाई प्राइस पे ट्रेड कर रही है, जो कि कभी भी गिर सकती है। अगर कंपनी के आरओसी और आरओई पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी का आरओसी, अ, 16 का है और लगभग आरओई 11.6 का है। अभी जो नए हैं उनको पता नहीं होगा आरओसी और आरओई क्या होता है। So ROC is a return on capital employed और आरओई मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी। एक साल में उनके, अ, शेयर ने कितने रिटर्न्स दिया ऑन एन एवरेज। अगर बात करेंगे 11% है, पर अगले ईयर में ये चेंजेस हो जाएंगे क्योंकि कंपनी ने बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, अ, शेयर प्राइस ने और कंपनी ने दोनों ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है 2021 में दोस्तों। अभी दोस्तों सबसे मेन, अ, इंपॉर्टेंट पैरामीटर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे इंडस्ट्री पी भी कोई कम है नहीं, क्योंकि इंडस्ट्री पी भी देखेंगे तो वो, अ, लगभग 95 की ही है। सो दोनों average and on an average same है, बट दोनों हाई लेवल्स पे परफॉर्म कर रहे हैं। अब ये बात करते हैं कि प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, तो 67% प्रमोटर होल्डिंग है और प्लेज जीरो है। यहाँ पे एक बहुत जानने वाली बात यह है, कोई भी पीएसयू कंपनी अपने प्लेज बिल्कुल भी नहीं रखती, मतलब कितने भी पैसे की जरूरत पड़े जनता से टैक्स ले लेंगे पर अपने शेयर्स प्लेज नहीं रखेंगे। ये उनका पहले से अल्गोरिदम है या फिर पहले से उनका एक मोटो है। अगर बात करते हैं कंपनी के फ्री कैश फ्लो की, लगभग एक सौ सत्तावन करोड़ का फ्री कैश फ्लो है। अभी आप कहेंगे एक विचार आया होगा क्यों ऐसे करते हैं, आप एक कंपनी छोड़िए, हज़ारों कंपनी होगी स्टॉक मार्केट में जो कि पीएसयू कंपनी है। आप किसी का भी देखिए, एक भी कंपनी का भले करोड़ों के कर्जे में डूब गए होगा हो वो, पर उन्होंने कभी भी अपने शेयर्स प्लेज नहीं रखे। दोस्तों अभी हम कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में बात करने वाले हैं। कंपनी का जो रिजल्ट्स है, जो ईयरली रिजल्ट्स आए वो कैसे हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं सेल्स कम कंटिन्यूसली कंपनी के बढ़ रहे थे, बट इन दो सालों में बहुत कंपनी ने थोड़ा सा डाउन किया हुआ है। अभी इसके रीजंस बाकी कुछ नहीं है, पेंडेमिक है आप सभी को पता है, और वो नेचुरल कॉज था। सो यहाँ पे हम इसको एज एन हम इसे ब्लेम नहीं कर सकते किसी पे, या फिर नहीं कह सकते कि यार कंपनी के मैनेजमेंट खराब है या फिर कुछ और है। यहाँ पे नेचुरल कॉज था तो हम यहाँ पे अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अभी कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे सो कंस्टेंटली यहाँ पे बहुत बढ़िया ऑपरेटिंग प्रॉफिट वो कंस्टेंटली करता है, ट्वेंटी फोर परसेंट से थर्टी नाइन परसेंट, जो कि इंप्रूवमेंट बहुत अच्छी खासी है। इनके जो मोनोपॉली है वो बहुत ग्रेट है, इसीलिए इतना अच्छा खासा प्रॉफिट बना पा रहे हैं मार्केट में। अदर इनकम्स के बारे में बात करते हैं तो एटी टू करोड़ रुपीज़ थी, वहाँ से थोड़ी सी बढ़ी, फिर वापस डाउन हुई, वापस अभी तक अभी के लेवल्स पे लगभग 125 करोड़ थी, वहाँ से स्लिप होके 114 करोड़ पे आ चुकी है। अभी कंपनी का डेप्रिसिएशन चेक करेंगे सो कंस्टेंटली 20 करोड़ से यहाँ पे लगभग 49 करोड़ हुआ है। सो यहाँ पे हमें एक चीज़ की पता चलती है कि कंपनी ने कंस्टेंटली अपने असेट्स बढ़ाए। डिप्रिसिएशन लगता ही असेट्स पे, सो अगर डिप्रिसिएशन ज़्यादा हो गए सो ये कोई बैड न्यूज़ नहीं है, एक्चुअली गुड न्यूज़ है, क्योंकि कंपनी के असेट्स बढ़ रहे हैं। अभी क्या बैड न्यूज़ है यहाँ पे बताता हूँ। कंपनी का जो इंटरेस्ट है ना वो बढ़ रहा है, ठीक है, बट हमने तो देखा कि कंपनी पे डेप्ट तो जीरो था, फिर इंटरेस्ट किस पे दे रहे हैं, सो इसके बारे में हम नीचे बैलेंस शीट में चेक करेंगे। अभी कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखा जाए तो लगभग कंस्टेंटली बहुत अच्छा ग्रो हो रहा था 2020 तक। 2020 में लगभग कंपनी ने ऑल टाइम हाई प्रॉफिट कमाया था लगभग 745 करोड़ रुपीस। उसके बाद आया पेंडेमिक और लगभग जो 745 करोड़ था वो लगभग इनको चार से पाँच साल पीछे खींच के ले गया और लगभग दो सौ इकसठ करोड़ रुपए तक ला के छोड़ दिया। अब ये टीटीएम का है, इसलिए हम इसको काउंट नहीं करेंगे। टीटीएम का इतने जल्दी काउंट नहीं करते, फाइनेंशियल 2022 खत्म होने दो, उसके बाद हम टीटीएम काउंट करेंगे। अगर दोस्तों नेट प्रॉफिट देखा जाए कंपनी का तो देख सकते हैं 190 करोड़ का था 2021 का, और ये टीटीएम मतलब ट्वेल्व ट्वेल्व मंथ्स का लगभग देख सकते हैं 297 करोड़ है, जो कि यहाँ पे अप, अपसाइड ग्रोथ दिखा रहा है। अगर कंपनी का ईपीएस देखा जाए तो बहुत बढ़िया रहता था, पहले भी 57 का रहता था, वहाँ से 18 का है, ठीक ठाक कह सकते हैं। शेयर कैपिटल के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं 20 करोड़ का शेयर कैपिटल था, वहाँ से बढ़कर लगभग 160 करोड़ को हो गया। अब ये होगी पीएसयू स्टॉक्स वाली बात। तो दोस्तों अगर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कैपिटल बढ़ेगा तो यहाँ पे कंपनी को share price ज़्यादा बढ़ने में प्रॉब्लम्स आ सकती है, क्योंकि अगर हम IRCTC का या फिर जो share price बढ़ नहीं रही है उनके अगर हम शेयर कैपिटल देखेंगे तो एक बदलाव कॉमन है जो कि शेयर कैपिटल में बदलाव, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कैपिटल से पैसे उठाना। अगर रिजर्व्स के बारे में बात करते हैं तो कंपनी का रिजर्व्स कंस्टेंटली बहुत ग्रो हो रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। बोरोइंग बहुत जीरो है। अभी इनका डेप्ट किस पे पे कर रहे हैं, यहाँ पे अगर अदर लाइबिलिटीज़ पे ध्यान देंगे तो लगभग 2021 के अदर लाइबिलिटीज़ है इनकी सोलह सौ निन्यानवे करोड़, इस पर ही वो लगभग टेन परसेंट का डेप्ट पे कर रहे हैं। अभी आप कहेंगे यार इतने ज़्यादा पे सभी चीज़ें लाइबिलिटी से, मतलब सभी चीज़ें इंटरेस्ट पे नहीं ली जाती। ये गवर्नमेंट का स्टॉक्स है, क्या कह सकते हैं कि पीएसयू स्टॉक है, तो यहाँ पे गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा चीज़ों में इनको फेवर करती है। अगर फिर भी हम ध्यान देंगे तो लगभग पिछले साल से 1922 करोड़ की लाइबिलिटी थी, वहाँ से रिड्यूस करके 1699 करोड़ की की, जो कि बहुत ग्रेट है। अगर दोस्तों फिक्स असेट्स के बारे में बात की जाए तो लगभग देख सकते हैं 155 करोड़ का फिक्स असेट्स था, वहाँ से 310 करोड़ का फिक्स असेट्स पे इन्होंने ग्रोथ किया, जो कि बहुत बढ़िया बात है। इसीलिए मैं कह रहा था कि कंपनी का अगर डिप्रिसिएशन बढ़ रहा है मीन्स कंपनी के fix assets and other assets दोनों इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों एक चीज़ देखने वाली और एक, यहाँ पे अदर असेट्स भी लगभग 990 करोड़ के थे, वहाँ से लगभग 2832 करोड़ को की गए। लगभग बहुत फास्ट कंपनी अपना ग्रोथ कर रही है, जिसमें हम देख सकते हैं कि शेयर प्राइस भी बहुत अपसाइड जा रही है। मतलब स्टेक बेच के ही यहाँ पे इनका थोड़ा सा अदर असेट्स में इंप्रूवमेंट हुई, या फिर कह सकते हैं कि फिक्स असेट्स में इंप्रूवमेंट होती हुई नज़र आ रही है, या फिर कह सकते हैं कि अदर लाइबिलिटीज़ भी इन्होंने अपने थोड़ी सी रिड्यूस किए है। तो दोस्तों ओवरऑल कंपनी बहुत अच्छी खासी है ट्रेडिंग के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। तो लगभग लॉन्ग टर्म का हमारा जो चार्ट पे हमारा टारगेट है वो लगभग देख सकते हैं आराम से यहाँ पे यहाँ पे कंपनी जा सकती है। फिर भी हम थोड़ा सा और ऑप्टिमिस्ट बनते हैं तो लगभग कंपनी 4000 बहुत जल्दी टच करती हुई नज़र आ रही है। इसके लिए फिर भी 2 से 3 महीने कंपनी ले लेगी। सो आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ कल के वीडियो में। तब तक के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक एक बार चेकआउट जरूर कीजिएगा और Instagram पर भी फॉलो करना ना भूलें।